हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों आज है क्या, आज है Bharti Hexacom IPO का अलॉटमेंट। तो इस Video में दोस्तों समझेंगे कि हम किस तरीके से Bharti Hexacom IPO का अलॉटमेंट चेक कर सकते हैं, अलॉटमेंट किस तरीके से चेक करना है, आपको सारी प्रोसेस इस Video में बताऊंगा। एंड डेफिनेटली बात करेंगे सबके बारे में, ग्रे मार्केट के बारे में, बाकी आईपीओ की ग्रे मार्केट को भी चर्चा कर लेंगे इसी Video के अंदर, ताकि देखिए Video में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो Video को देखिएगा पूरा। तो सबसे पहले बात तो आज आप सबको सबसे पहले all the best, best of luck कि आपको अलॉटमेंट लग जाए, क्योंकि जिस तरीके से दोस्तों ग्रे मार्केट चल रही है, ऐसा लगता है कि अगर लग जाएगा तो एटलीस्ट आपको अच्छा, मतलब ठीक ठाक मुनाफा हो सकता है। बहुत ज़्यादा तो मुनाफा नहीं, बट ठीक ठाक मुनाफा हो सकता है। याद रखिएगा अगर आपको शेयर मिलता है तो पाँच सौ सत्तर रुपये का एक शेयर मिलेगा। कुल मिलाकर ट्वेंटी सिक्स शेयर आपको मिल सकते हैं जो लॉट साइज है उसके हिसाब से। चार हज़ार दो सौ पचहत्तर करोड़ का ये आईपीओ था, यानी काफ़ी बड़ा आईपीओ था, लेकिन इसमें से सिर्फ दस परसेंट का पोर्शन रखा गया था फॉर द रिटेल कैटेगरी। तो रिटेल का पोर्शन मात्र चार सौ बीस करोड़ के समथिंग का कुछ रखा गया था, चार सौ सत्ताईस करोड़ आप कह सकते हैं। बाकी एच एन आई के लिए फिफ्टीन था और बाकी क्यू आई के लिए सेवेंटी फाइव परसेंट रिजर्वेशन रखा गया था। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि देखिए अलॉटमेंट कितने में से कितनों को मिलेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो जिन्होंने नहीं देखा है कि आपको अलॉटमेंट कितने में से कितने को मिलेगा, आपको इस Video में बता देता हूँ। तो देखिए सबसे बड़ी बात तो क्यू आई बी को छोड़ देते हैं, हम एच एन आई से शुरू करेंगे। तो क्यू आई बी कैटेगरी अच्छी सब्सक्राइब हुई थी, वो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सब्सक्रिप्शन वाइज अलॉटमेंट वाइज हम अलॉटमेंट एच एन आई से शुरू करते हैं। तो एच एन आई में सबसे पहले आते हैं कौन, बिग एच एन आई, क्योंकि देखिए ये जो सब्सक्रिप्शन है ये तो whole of the H N I category है, हमको सिर्फ बिग एच एन आई की बात करनी है। तो बिग एच एन आई दोस्तों twelve point two seven time subscribe हुआ था, लेकिन जिनको नहीं पता अलॉटमेंट किस तरीके से आता है बिग एच एन आई में, तो जितना भी सब्सक्राइब हुआ है उसको पाँच से आप डिवाइड कर दीजिए, तो यहाँ पर ऑलमोस्ट टू पॉइंट फोर समथिंग बैठता है। तो इसका मतलब क्या है कि हर दो पॉइंट चार में से मेजरली हर दो में से एक, या फिर आप कह सकते हैं हर पाँच में से, मोटा मोटी हर पाँच व्यक्तियों में से दो व्यक्तियों को अलॉटमेंट लगेगा बिग एच एन आई के अंदर। तो अगर पाँच लोगों ने लगाया तो उसमें से दो लोगों को बिग एच एन आई के अंदर अलॉटमेंट लगने वाला है। स्मॉल एच एन आई की बात करते हैं। स्मॉल एच एन आई में दोस्तों सात गुना सब्सक्रिप्शन देखने को मिला था, तो यहाँ पर हर सात में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट जो है वो लगेगा, हर सात में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट जो है वो लगेगा, वो इस तरीके का पॉसिबिलिटी रहेगा। इसके बाद दोस्तों रिटेल कैटेगरी आती है, जिनके द्वारा करीबन two point eight time subscribe किया गया। बट हमेशा मैंने आपको बताया कि रिटेल में आपको अलॉटमेंट कैसे चेक करना है, एप्लीकेशन वाइज चेक करना है। तो जो एप्लीकेशन वाइज सब्सक्रिप्शन निकल कर आया था वो करीबन टू पॉइंट वन फाइव टाइम्स था, तो टू पॉइंट वन फाइव में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट जो है वो लगता हुआ नजर आएगा। तो इस तरीके की दोस्तों पॉसिबिलिटी जो है वो रहने वाली है इस आईपीओ के अंदर। होपफुली आपको समझ में आ चुका होगा कि हर डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में से कितनों को अलॉटमेंट मिलेगा और किस में से मिलेगा। रिटेल में भी मोस्टली हर चार में से दो व्यक्ति को अलॉटमेंट लग ही जाएगा, आप ये कह सकते हैं, और उसको आप कह सकते हैं हाँ ठीक है। अब समझते हैं दोस्तों अलॉटमेंट कहाँ पर चेक करना है, राइट। सबसे इंपॉर्टेंट तो पॉइंट यही है। तो दो वेबसाइट्स है। पहली वेबसाइट कौन सी है? पहली वेबसाइट है दोस्तों Bse की वेबसाइट। हम Bse की वेबसाइट पर आ चुके हैं। अ, सबसे पहले यहाँ पे आपको आके करना क्या है, इक्विटी दिख रहा है आपको, राइट, इक्विटी दिख रहा ही है। इक्विटी पे दोस्तों क्लिक करना है आपको, और इक्विटी पे क्लिक करने के बाद एक बार देखिए साइट लोड हो जाती है। उसके बाद यहाँ पे आपको नाम चूज करना है जो है भारती हेक्साकॉम। होपफुली आपको Bharti Hexacom भी दिख रहा होगा, ये रहा Bharti Hexacom, ठीक है।
तो Bharti Hexacom पे दोस्तों क्लिक करने के बाद साइट फिर एक बार रीलोड हो जाएगी। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो देखिए आप एप्लीकेशन नंबर डालिए अपना, या तो पैन नंबर डालिए। एप्लीकेशन नंबर कहाँ मिलेगा? एप्लीकेशन नंबर आपकी जो भी देखिए रजिस्टर्ड मेल आईडी थी, वहाँ पर आपको जो मेल आया होगा उसके अंदर आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। अदरवाइज पैन नंबर तो होगा ही आपके पास। पैन नंबर यहाँ पर फिल करना है। I am not robot आपको दिख रहा है, यहाँ पर कैप्चा इसको फिल कर दीजिएगा और सर्च पे क्लिक कर दीजिएगा। होगा क्या, अगर अभी आप चेक कर रहे हैं बहुत जल्द, यानी अभी तक अगर आपने फॉर एग्जांपल चार बजे, तीन बजे, साढ़े तीन बजे जब भी चेक कर रहे हैं, तो आपको मैं यही कहूँगा कि अगर आप अभी चेक कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि अभी आपको नहीं दिखाएगा, अभी आपको दिखा देगा no record found. No record found का मतलब क्या होता है कि अलॉटमेंट मुझे नहीं लगा? जी नहीं। नो रिकॉर्ड फाउंड का मतलब क्या है कि अभी तक अलॉटमेंट की प्रोसेस स्टार्ट नहीं हुई है। अलॉटमेंट की प्रोसेस मेजरली देखिए बाजार बंद होने के बाद, और मेजरली मैंने देखा है कि देखिए जो अलॉटमेंट है वो आता कब है, आज आठ से दस बजे के बीच में। तो रात की आठ से दस बजे के बीच में आता है। ज़रूरी नहीं कि इसी टाइम फ्रेम के अंदर आए, हो सकता है कि इससे थोड़ा सा पहले आ जाए, हो सकता है कि इसके बाद भी आए, हो सकता है अगले दिन भी आए, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, राइट। सबसे बेस्ट वेबसाइट कौन सी होती है? सबसे बेस्ट वेबसाइट होती है दोस्तों रजिस्ट्रार की, और रजिस्ट्रार जो इस आईपीओ का है वो है Kfintech. Kfintech पे दोस्तों हमको जाना है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा Kfintech की भी और Bse की भी। लेकिन Kfintech में हमको पता चल जाता है कि अलॉटमेंट की प्रोसेस स्टार्ट हो गई है। तो अभी तक अगर आप देखेंगे यहाँ पर अपकमिंग अलॉटमेंट दिख रहा है, यहाँ पर दिखा रहा है Bharti Hexacom. देखिए यहाँ पर जब भी अलॉटमेंट आने वाला होता है ना, तो वो जो अपकमिंग अलॉटमेंट से सीधे ये रीसेंट अलॉटमेंट में शिफ्ट कर दिया जाता है आईपीओ को। अभी तक रीसेंट अलॉटमेंट में दोस्तों जो नाम है वो नहीं दिखा रहा है, कौन सा नाम, Bharti Hexacom, यानी अभी तक अलॉटमेंट की प्रोसेस यहाँ पर भी स्टार्ट नहीं हुई है। इसमें मैंने बताया कि अलॉटमेंट की प्रोसेस को स्टार्ट होने में समय लगता है और वो आठ से दस बजे के बीच में अलॉटमेंट डालते हैं। उससे पहले हो सकता है कि देखिए आपके पास बैंक की तरफ से डेबिट का मैसेज आ जाए। अगर आपके पास बैंक की तरफ से डेबिट का मैसेज आ जाता है तो इसका मतलब ये है कि आपको अलॉटमेंट लग गया। अगर आपके पास ऐसा मैसेज आता है कि फॉर एग्जाम्पल कि आपका जो मैंडेट था उसको अप्रूव कर दिया गया, क्या कर दिया गया, मैंडेट सक्सेसफुल हो गया है। स्पेसिफिकली अगर आपने यूपीआई से लगाया और आपको मैंडेट आया होगा, अगर वो मैंडेट सक्सेसफुल हो जाता है, इसका मतलब भी क्या है कि आपको अलॉटमेंट जो है वो लग चुका है। तो ये दो चीज़ों से आपको अलॉटमेंट लग जाएगा। अलॉटमेंट कैसे नहीं लगेगा, अगर आपका मैंडेट रिवोक हो गया, क्या हो गया, रिवोक हो गया, यानी आपको अलॉटमेंट नहीं लगा है, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि बैंक की तरफ से मैसेज आए, काफ़ी बार देखिए बैंक की तरफ से मैसेज आ जाता है, काफ़ी बार नहीं भी आता है, कोई इसमें चिंता करने वाली बात नहीं है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर चेक कैसे करना है। तो हम वेबसाइट पे आ चुके हैं। अब यहाँ पे हमको देखिए सारे आईपीओ दिखा रहा है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट आईपीओ हमको दिखना है वो नहीं दिखा रहा। जैसे कि अभी रिसेंट इस पे आया था के टू इंफ्राजन का, के टू इंफ्राजन पे हमने क्लिक कर दिया। यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन है, एप्लीकेशन, डीमैट एंड पैन। इन तीनों में से कोई भी आप ऑप्शन डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना पैन डालना है, कैप्चा डालना है और आपको अलॉट, आपको पता चल जाएगा कि आपको अलॉटमेंट लगा है या फिर नहीं लगा है। जैसे देखिए अलॉटमेंट वेबसाइट पे आउट होगा, मैं आपको अपडेट कर दूंगा अपने कम्युनिटी टैब पे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले अपडेट मिल सके। अब दोस्तों ग्रे मार्केट पे बात कर लेते हैं एक बार।
सबसे पहले अगर अभी तक आपने यहाँ तक Video देखा है तो सबसे पहले आप ज़रूर देखिए चैनल को सब्सक्राइब और Video को लाइक कर दीजिए, ताकि आपको यहाँ पर जो भी अच्छा लगा हो तो उसके लिए लाइक कर दिए। एंड डेफिनेटली सबसे पहले नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको सारा जो नोटिफिकेशन है वो मिल सके। अगर जैसे अलॉटमेंट आएगा तो आपको पता चल जाएगा। तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। तो अभी जो ग्रे मार्केट चल रही है वो कितनी चल रही है? करीबन नाइन्टी टू रुपीज़ चल रही है, सिक्सटीन पॉइंट वन फोर परसेंट अच्छी ग्रे मार्केट चल रही है। बाजार का भी देखिए हम कह सकते हैं काफ़ी हाथ है, क्योंकि बाजार भी बढ़िया कर रहा है, तो इसके कारण हम कह सकते हैं ग्रे मार्केट बढ़िया है। बाकी अभी अच्छी ग्रे मार्केट चल रही है, हमको हमको लिस्टिंग पता चलेगी बारह अप्रैल को, तो लिस्टिंग में तो समय है, लेकिन बारह अप्रैल को इसकी लिस्टिंग होगी। अभी आठ अप्रैल तक ग्रे मार्केट तो काफ़ी बढ़िया है, उसको कोई डिनाई नहीं कर सकता है। जैसे मैंने कहा था बाकी आईपीओ पे थोड़ी चर्चा कर ही लेते हैं। तो बाकी आईपीओ में देखिए जो सबसे पहला नाम निकल कर आता है, जो भी नया आईपीओ है वो है रामदेव बाबा सॉल्वेंट का। कोई भी अभी ग्रे मार्केट स्टार्ट नहीं हुई है, पंद्रह अप्रैल से ओपन होगा ये इशू। अब नेक्स्ट है ग्रीन हाईटेक वेंचर्स, ये भी एक B S E S M issue है, इसका भी कोई ग्रे मार्केट स्टार्ट नहीं हुआ है, पचास रुपये का प्राइस बैंड है, बारह अप्रैल से ये भी ओपन होगा। तीर्थ गोपीकॉन, ये एक N S E S M issue है दोस्तों जो आज से ओपन हुआ है, करीबन one point three time subscribe भी हो चुका है। अब आठ अप्रैल से यानी आज से ओपन हुआ है, दस अप्रैल तक ओपन रहेगा। डीसीजी केबल्स अट्ठारह परसेंट का इसका प्रीमियम है, करीबन पचास करोड़ का इस आईपीओ का साइज है, ये भी आठ अप्रैल से यानी आज से ओपन हुआ है और दस अप्रैल तक ओपन रहेगा। फिर आता है दोस्तों क्रिएटिव ग्राफिक्स, जिसका ग्रे मार्केट करंट 77% चल रहा है। कल लिस्टिंग है इस आईपीओ की, अब देखते हैं किस तरीके से लिस्ट होता है और अपने आप में जिनको भी मिला उन सबको कंग्रेचुलेशंस। नेक्स्ट दोस्तों जो आईपीओ आता है वो है एल्यूवेंट आर्किटेक्चरल, जिसकी ग्रे मार्केट चल रही है करीबन पंद्रह परसेंट और इसका भी अलॉटमेंट आने वाला है। कब अलॉट सॉरी अलॉटमेंट आ चुका है, इसकी लिस्टिंग होने वाली है नौ अप्रैल को। आज कुछ आईपीओ लिस्ट हुए जिसमें यश ऑप्टिक्स था, कर ये वन ये जो इशू था सत्रह परसेंट का प्रीमियम था, बट ग्यारह परसेंट पर ही लिस्ट होता है, तो हमको लिस्टिंग बिलो एक्सपेक्टेशंस देखने को मिली, जहां पर लिस्ट होना चाहिए था उससे कम हुआ। जय कैलाश नमकीन, इसकी ग्रे मार्केट दोस्तों चल रही थी सोलह परसेंट और एग्जैक्ट सोलह परसेंट पर इसकी लिस्टिंग हमको देखने को मिली, तो यहाँ पर कोई भी ना ज़्यादा मिला ना कम मिला, जितना था उतना मिला। नेक्स्ट इज के टू इंफ्राजेन, जिसकी लिस्टिंग दोस्तों होती है करीबन चालीस परसेंट पे, फिफ्टी थ्री परसेंट पे लिस्टिंग होने की एक्सपेक्टेशंस थी, बट फोर्टी परसेंट पर लिस्टिंग हुई है। तो एटलीस्ट देखिए सब आईपीओज में इन्वेस्टर्स ने पैसा बनाया, तो उन सबको कंग्रेचुलेशंस। तो दोस्तों इस Video में इतना ही था, होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। Thank you friends for watching this video.